नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं प्राइम tv। कोटा से 280 छात्र सरकारी बसों से आजमगढ़ पहुंचे। छात्रों के आजमगढ़ पहुंचते ही मेडिकल टीम ने उनकी जांच की। इस दौरान प्रशासन के भी कई बड़े अधिकारी मौके पर मौजूद रहे, जिसके बाद सभी स्वस्थ बच्चों को उनके घरों के लिए भेज दिया गया। घर वापस लौटते बच्चों का कहना है कि वो अपनों के बीच लौटकर काफी खुश हैं।
कोटा से बसें आ रही हैं बच्चों को लेके, उनको हम लोग यहाँ थर्मल स्क्रीनिंग कर रहे हैं। उसके बाद उनके किट के द्वारा उनकी टेस्टिंग हो रही है। टेस्टिंग होने के बाद जब बच्चे नेगेटिव पाए जाएंगे उसमें जांच में, तब उनको प्रशासन की मदद से इनको उनके घरों तक छोड़ा जाएगा।
आजमगढ़ के लोग लॉकडाउन का पालन अच्छे तरीके से कर रहे हैं। पिछले कुछ दिनों में यहां पर कोरोना के छह संक्रमित मिले थे, जिनमें से तीन की रिपोर्ट अब नेगेटिव आ गई है। इसके अलावा न्यायपालिका के जजों ने जरूरतमंदों को खाना मुहैया कराने की जिम्मेदारी ली है। जज की इस पहल से रोजाना 300 से 400 लोगों के लिए खाने की व्यवस्था की जाती है। अधिकारी खुद इस काम में लगे हुए हैं और खाने के पैकेट को तैयार कर रहे हैं। इसमें भी साफ सफाई का विशेष ध्यान रखा गया है। यूपी में लगातार कोरोना वायरस का खतरा बढ़ता जा रहा है। बस्ती में भी नया हॉटस्पॉट एरिया बनाया गया है। तीन नए जमाती कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। जिले में अब तक कुल 19 मामले सामने आ चुके हैं। साथ ही डीएम ने उस गांव को भी सील कर दिया है जहां से ये तीनों कोरोना के मरीज मिले हैं और जिले में कुल पांच हॉटस्पॉट बनाए गए हैं। बागपत में पुरानी रंजिश के चलते एक युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई। युवक का शव लोगों को गांव के बाहर जंगल से मिला। सूचना मिलने पर पुलिस के आला अधिकारी घटनास्थल पर पहुंच गए। इस मामले में जांच के लिए एसपी ने तीन टीमों का गठन किया है। कोरोना का कहर देश में फिर से बढ़ गया है। प्रदेश के हर इलाके को सैनिटाइज किया जा रहा है। बिजनौर में भी चार कोरोना संक्रमितों के साथ एसआई की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। एसआई की रिपोर्ट पॉजिटिव आने से पूरे पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया है। इसके बाद इलाके में कोरोना के कुल तेईस मरीज हो गए हैं। गोरखपुर में कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए एनडीआरएफ की टीम ने कई इलाकों में सैनिटाइजेशन का काम शुरू किया है। इसी के साथ ही टीम के लोगों ने आम जनता को साफ सफाई के लिए जागरूक भी किया है। टीम ने आवासीय परिसर, कार्यालयों, बैंक, एटीएम सहित कई जगहों को सैनिटाइज किया है और सार्वजनिक स्थानों पर भी लगातार छिड़काव किया जा रहा है।